So hello guys what's up I hope you are doing well so दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं parliamentary system और presidential system के बारे में। मतलब जो राष्ट्रपति व्यवस्था है और जो संसदीय व्यवस्था है, उसमें कौन कौन से मुख्य बिंदु है विभेद के, उसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाती है संसदीय व्यवस्था। तो पहला पॉइंट क्या कहता है संसदीय व्यवस्था में? दोहरी सदस्यता। इसमें जो गाइस जो एग्जीक्यूटिव होता है, जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है, उसकी दोहरी सदस्यता होती है। मतलब जो एग्जीक्यूटिव पावर है, वो जो है कार्यपालिका का भी सदस्य रहेगा और वो जो है विधानपालिका का भी सदस्य रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की, तो प्रधानमंत्री जो है विधायिका का सदस्य भी है और वो कार्यपालिका का सदस्य भी है, जैसा कि हम संसदीय व्यवस्था में देखते हैं। दूसरा हम देखते हैं राष्ट्रीय राष्ट्रपति व्यवस्था। तो राष्ट्रपति व्यवस्था में दोस्तों जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है, जो मेन एग्जीक्यूटिव पावर है, वो सिर्फ और सिर्फ जो कार्यपालिका होती है उसका सदस्य होता है, वो वो विधायिका का सदस्य नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल हम अगर अमेरिका की बात करें तो वहाँ का जो राष्ट्रपति है वो विधायिका का सदस्य नहीं होता, वो सिर्फ और सिर्फ जो है हमारी उनकी कार्यपालिका का सदस्य होता है। जबकि भारत में इसका उल्टा है। भारत में संसदीय प्रणाली है तो इसलिए यहाँ पर जो है एग्जीक्यूटिव पावर होती है वो विधायिका का सदस्य भी होती है और वो जो है कार्यपालिका का सदस्य भी होती है। जबकि अमेरिका जैसी सिस्टम में जहाँ पर presidential system है, वहाँ पर जो है वो सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी होती है, वो विधायिका से उसका कोई लिंक नहीं होता। दूसरा हम देखते हैं संसदीय व्यवस्था में क्या है, बहुमत के दल का शासन। मतलब यहाँ पर संसदीय व्यवस्था में हम क्या देखते हैं, जिस पार्टी को जो है बहुमत मिल जाता है वहाँ पर जो है उसका जो है लीडर जो है सत्ता को संभालता है और वह उसके बाद जो है मंत्रिपरिषद को बनाता है। और दूसरा राष्ट्रपति व्यवस्था में हम क्या देखते हैं, राष्ट्रपति एवं विधायिका का पृथक रूप से एक निश्चित अवधि के लिए निर्वाचन। अब जो राष्ट्रपति सिस्टम होता है, जो presidential system हमारे पास होता है, उसमें राष्ट्रपति और विधायिका, जैसे पहले तो जो राष्ट्रपति होता है यहाँ पर, यहाँ पर भी वैसे ही होता है, जैसे जो मेन पार्टी होती है जिसको बहुमत होता है वो पहले पावर में आ जाती है और उसके बाद अमेरिका में बहुत ही यूनिक सिस्टम है, उसके बाद राष्ट्रपति जो है विधायिका जो हमारे पास वहाँ की विधायिका होती है वहाँ से मेंबर को नहीं उठाता। ये क्या करता है, अलग अलग जो वेरियस वेरियस फील्ड होते हैं, जैसे कोई साइंस की फील्ड में हो गया, कोई टेक के टेक या साइंस की फील्ड से हो गया, कोई दूसरा एग्रीकल्चर फील्ड से हो गया, दूसरा कॉमर्स की फील्ड से हो गया, इनको जो है अपने सचिव बनाता है। मतलब इनकी सहायता से जो है राष्ट्रपति वहाँ पर जो है एग्जीक्यूटिव वर्क को करता है वहाँ पर। सो नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट क्या है इसमें, संसदीय व्यवस्था में देखिए क्या है, सामूहिक उत्तरदायित्व। इसका क्या मतलब है, यहाँ पर देखते हैं हम, देखिए सामूहिक उत्तरदायित्व, इसका मतलब ये होता है कि जो एग्जीक्यूटिव पावर होती है वो उत्तरदायी होती है पूरी की पूरी संसद के प्रति।
अगर मान लीजिए अविश्वास प्रस्ताव जो है पारित हो जाता है तो उस केस में क्या करना पड़ता है? उस केस में जो है सरकार को फ्लोर टेस्ट करवाना पड़ता है। उस केस को, उस केस में जो है सरकार को बताना पड़ता है कि हमारे पास पर्याप्त बहुमत है। अगर पर्याप्त बहुमत नहीं होता तो सरकार गिर जाती है। मतलब ये उत्तरदायी है संसद के प्रति, संसदीय व्यवस्था में सरकार जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी हमारे पास है। जबकि हम राष्ट्रपति व्यवस्था में अगर देखते हैं तो उत्तरदायित्व का अभाव है। यहाँ पर जो है उत्तरदायित्व का अभाव है। जो राष्ट्रपति है वो किसी भी तरह से जो है संसद के प्रति जो है उत्तरदायी नहीं होता है यहाँ पर। मतलब एक बार जो है राष्ट्रपति अगर चुन लिया जाता है, जैसे अमेरिका में चार साल के लिए चुन लिया जाता है, तो जब तक कि वो कोई गैर संवैधानिक कार्य नहीं करता तब तक जो है इस राष्ट्रपति को वहाँ से हटाया ही नहीं जा सकता। जबकि भारत में देखिए स्थिति उल्टी है। यहाँ पर अगर इतना अगर विपक्ष को अगर लग जाए कि सरकार बहुमत में नहीं है तो वो जो है सरकार को गिरा सकती है अविश्वास मत पारित करके, और अगर सरकार आगे उसको फ्लोर टेस्ट में अगर सफल नहीं हो पाई तो। नेक्स्ट हम देखते हैं राजनीतिक एकरूपता। जो हमारे पास संसदीय व्यवस्था होती है उसमें राजनीतिक एकरूपता हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं जैसे एक पॉलिटिकल पार्टी मान लीजिए उसकी डोमिनेंस है लोकसभा के अंदर, तो जैसे एनडीए हो गया, एनडीए की हम बात करते हैं तो उसके अंदर जो है राजनीतिक एकरूपता होती है, उनके विचार सभी के एक जैसे ही रहते हैं लगभग पूरे टर्म में अपने, ठीक है। जबकि जो दूसरी हमारे पास राष्ट्रपति व्यवस्था होती है उसमें देखिए क्या है, राजनीतिक एकरूपता नहीं रहती। इसमें जो लीडर था वो भी हालाँकि बहुमत वाली पार्टी से ही वो लीडर चुन के आया था, लेकिन उसने जो है अपने सचिव को चुना था। क्योंकि ये संसद के प्रति जो है उत्तरदायी बिल्कुल भी नहीं है ये राष्ट्रपति, तो हो सकता है कि जो इसकी मेन पार्टी है इसकी विचारधारा और इसकी विचारधारा में आगे जाके कहीं ना कहीं थोड़ा सा विचलन आ सकता है। जबकि हम देख सकते हैं कि जो संसदीय व्यवस्था है उसमें जो है इस तरह की कोई भी विचलन की कोई संभावना नहीं होती, ये एज अ टीम वर्क काम करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है राष्ट्रपति को बहुत ज़्यादा पावर होती है, इसलिए ये हो सकता है कि वो अपनी ही पार्टी से थोड़ा सा विचलन आगे जाके कर ले। नेक्स्ट हम देखते हैं दोहरी कार्यकारिणी। अब इसका क्या मतलब है दोहरी कार्यकारिणी का? अब इसको हम देखते हैं इसका क्या मतलब है। दोहरी कार्यकारिणी का मतलब यहाँ पर है, अगर हम संसदीय व्यवस्था में देखें तो यहाँ पर हमारे पास एग्जीक्यूटिव हमारे पास लगभग, जैसे हम देखते हैं कि इंडिया के अंदर जो है हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है, हेड ऑफ द स्टेट होता है हमारे पास प्रेसिडेंट, और गवर्नमेंट का हेड कौन होता है, गवर्नमेंट का जो हमारे पास संसद होता है उसकी हेड कौन होती है हमारे पास, उसकी हेड हमारे पास जो है, जो हमारे पास सरकार है उसका हेड हमारे पास होता है प्राइम मिनिस्टर। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दो तरह की कार्यकारिणी हमारे पास यहाँ पर है, गवर्नमेंट का हेड यहाँ पर कोई और है और पूरा का पूरा जो स्टेट है उसका हेड यहाँ पर कोई और है, इसलिए यहाँ पर वर्ड यूज किया गया है दोहरी कार्यकारिणी। जबकि जो राष्ट्रपति सिस्टम है उसमें देखिए क्या है, एकल कार्यकारिणी। एकल कार्यकारिणी का क्या मतलब है, एकल कार्यकारिणी का मतलब ये है कि इस presidential system में क्या होगा, हेड ऑफ द स्टेट भी वही होगा और जो हेड ऑफ द स्टेट है वही जो है सरकार का हेड भी होगा, ये इसका मतलब है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रधानमंत्री का नेतृत्व। अब संसदीय व्यवस्था जो हम देखते हैं उसमें नेतृत्व जो है मतलब प्रधान कौन होता है एक्चुअल में, वो प्रधानमंत्री होता है।
और जो राष्ट्रपति व्यवस्था होती है उसमें हेड कौन होता है, उसमें राष्ट्रपति का जो है ज़्यादा नियंत्रण रहता है। बोलने की बात यह है कि जो संसदीय व्यवस्था है उसमें हेड लगभग रहता है प्रधानमंत्री, मतलब उसका वर्चस्व होता है, जबकि राष्ट्रपति व्यवस्था में सबसे ज़्यादा पावर होती है राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट हम देखते हैं संसदीय व्यवस्था। देखिए निचले सदन का विघटन। अब यहाँ पर देखिए क्या है, जो संसदीय व्यवस्था है, अब आपको पता है कि हमारे सदन के अंदर जो है दो हाउस है, एक तो हमारे पास है लोकसभा, एक हमारे पास है राज्यसभा। राज्यसभा तो कभी भंग हो नहीं सकती, लेकिन लोकसभा को भंग किया जा सकता है। अब जो लोकसभा है उसका विघटन हो सकता है, लोकसभा का विघटन हो सकता है। अगर सरकार जो है बहुमत में नहीं है, सरकार गिर गई तो लोकसभा का विघटन हो सकता है। ऑन द अदर हैंड मैंने आपको कहा कि राष्ट्रपति व्यवस्था में निचले सदन का कभी भी विघटन नहीं हो सकता है, वहाँ पर विघटित हो ही नहीं सकता। मैंने आपको कहा कि अगर एक बार अमेरिका के अंदर एक बार अगर प्रेसिडेंट कोई बन जाता है तो वो लगभग अपने पूरे साल जो है पूरा करेगा ही करेगा, जब तक कि अगर कोई वो असंवैधानिक कोई कार्य करता है, कोई हिंसात्मक कोई कार्य करता है या कोई संविधान से परे जाके कोई कार्य करता है, तभी उसको हटाया जा सकता है विशेष प्रोविजन से। लेकिन ऐसे अगर कोई अमेरिका का राष्ट्रपति बन जाता है तो वो जो है लगभग उसको जो है चार साल से पहले जो है नहीं हटाया जा सकता। नेक्स्ट हम देखते हैं नीतियों में अनिश्चितता रहती है। इसमें जो है नीतियों में क्या रहती है, अनिश्चितता रहती है। अब यहाँ पर देखिए, ये समझने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है हमें। नीतियों में अनिश्चितता का क्या मतलब है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मान लीजिए सरकार चल रही है एनडीए की, एनडीए की सरकार यहाँ पर चल रही है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ पर एकदम से कुछ ऐसा होता है कि एनडीए की लोकप्रियता लोकप्रियता अगर बिल्कुल नीचे चली जाए, ठीक है, ऐसा दिखता तो नहीं है, लेकिन मान लीजिए, ये बोलने की बात बोल रहा हूँ मैं, मान लीजिए ये काफ़ी ज़्यादा मतलब मान लीजिए अल्पमत में आ गई सरकार। अब जो एनडीए की नीतियाँ थी, जो एनडीए की नीतियाँ थी, अगर मान लीजिए सरकार गिर जाती है और कांग्रेस अपनी सरकार बनाती है, यूपीए आ जाती है अगर, ठीक है, तो उसके बाद जो ये यूपीए है, क्या ये एनडीए की जो पॉलिसीज थी क्या उनको आगे फेवर करेगी? ये नहीं करेगी। जो इन्होंने पॉलिसी बनाई गई उनको हटा देगी और नई पॉलिसीज को स्टार्ट कर देगी। अब यहाँ पर देखिए हम नीतियों में अनिश्चितता आ गई। जो पहले नीतियाँ इसकी थी, इस पहले वाली सरकार की, वो नीतियाँ इसकी नहीं है, इसकी वो नीतियाँ नहीं है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नीतियों में परिवर्तन आ रहा है, ठीक है, क्योंकि सरकार अगर अस्थिर होगी तो नीतियों में परिवर्तन का आना जो है स्वाभाविक है। दूसरा हम देखते हैं राष्ट्रपति व्यवस्था में देखिए नीतियों में अनिश्चित निश्चितता रहती है। नीतियों में क्या रहती है, निश्चितता रहती है, मतलब इसमें निश्चित होती है। जैसे देखिए अमेरिका सिस्टम में क्या है, जो प्रेसिडेंट बन गया उसको पता है कि मुझे चार साल रूल करना ही है, मतलब चार साल तक तो नीतियों में मतलब कोई परिवर्तन आने की कोई गुंजाइश नहीं है। मतलब जो प्रेसिडेंट को करना है वो करेगा, ठीक है, संविधान के दायरे में रह के जो उसको करना है वो करेगा, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि उसकी नीतियों में किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होगा, उसको रोकने वाला वहाँ पर कोई नहीं है। जैसा कि आपको मैंने बताया कि ये जो है, जो वहाँ की जो विधायिका है उसके प्रति जो है उत्तरदायी बिल्कुल भी नहीं है, तो ये जो है अपने हिसाब से काम करेगा संविधान के दायरे में रह के।
तो इस तरह से हम देखते हैं कि उसकी नीतियों में निश्चितता रहती है, वो दृढ़ रहता है एक नीति के ऊपर, जबकि यहाँ पर जो है इसमें नीतियों में कई बार जो है परिवर्तन आता रहता है। अब देखिए नीतियों में परिवर्तन आने का ये भी ये भी है, मान लीजिए कोई एक पार्टी है, ये पार्टी मान लीजिए गठबंधन की सरकार है मान लीजिए, ठीक है, गठबंधन की सरकार मान लीजिए, अब दो तीन जो है इसके अंदर इस तरह से गठबंधन की एक पार्टी बनी हुई है, तो जो इसकी बीच वाली इस पार्टी की जो मेन पार्टी है, इसकी जो नीतियाँ होगी वो कहीं ना कहीं इन साइड वाली पार्टियों से भी प्रभावित होगी। मतलब इसकी जो नीति है उसको ये अनिश्चितता प्रदान करती है। जो इसकी सहायक पार्टी है जिनसे जिन्होंने इसको सपोर्ट दिया हुआ है वो भी तो इसकी नीतियों को प्रभावित करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो संसदीय व्यवस्था होती है उसमें नीतियाँ प्रभावित होती रहती है, जबकि राष्ट्रपति व्यवस्था में नीतियाँ निश्चित रहती है। आ, अंतिम हम देख लेते हैं अकुशल व्यक्तियों द्वारा सरकार का संचालन। अब हम देखते हैं अपने ही अगर इंडिया की हम बात करें, अब हालाँकि अभी जो है थोड़े बहुत चेंज किए हैं नरेंद्र मोदी जी ने। यहाँ पर क्या होता है इंडिया के अंदर या किसी दूसरी हम parliamentary system में अगर चले जाएँ तो यहाँ पर जो है पहले प्रधानमंत्री चुन लिया जाता है, तो प्रधानमंत्री उसके बाद जो है संसद से ही जो है अपने मंत्रियों का जो है नियुक्ति करता है उसके बाद। तो यहाँ पर जो नियुक्तियाँ की जाती है वो किसी बैकग्राउंड को देख के नहीं की जाती। यहाँ पर किसी भी व्यक्ति को कोई भी पोर्टफोलियो जो है सौंपा जा सकता है, कोई भी विभाग जो है यहाँ पर सौंपा जा सकता है प्रधानमंत्री के द्वारा किसी भी उसको आ, किसी भी मंत्री को। हालाँकि अभी जो है आ, सरकार ने काफ़ी ज़्यादा इसकी ओर विशेष ध्यान दिया है, ठीक है, और कुछ मंत्रियों को जो है उनके बैकग्राउंड को देखते हुए नरेंद्र मोदी जी ने जो है सीटें अलॉट जो है उनको अलॉटमेंट किया है। ऑन the other hand अगर हम राष्ट्रपति को देखें, जैसा कि मैंने आपको कहा, राष्ट्रपति पहले चुन लिया जाता है। अब राष्ट्रपति जो है वहाँ जो वहाँ की विधायिका है वहाँ से जो है मेंबर नहीं चुनता एग्जीक्यूटिव के वर्क करने के लिए। ये जो है वेरियस फील्ड से अलग अलग जो है अलग अलग फील्ड से यहाँ पर जो है एक्सपर्ट्स को जो है अपने सचिव बनाता है और उनकी सहायता से ये जो है आगे जाके काम करता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो संसदीय व्यवस्था होती है उसमें अकुशल व्यक्तियों द्वारा अकुशल व्यक्तियों द्वारा सरकार का संचालन होता है, जबकि हम राष्ट्रपति व्यवस्था में अगर हम देखें तो वो एक्सपर्ट की सहायता से जो करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं विशेष विशेषज्ञों द्वारा सरकार का संचालन किया जाता है। तो ये थे कुछ पॉइंट संसदीय व्यवस्था और राष्ट्रीय व्यवस्था के बीच में जो इसको एक दूसरे से अलग करते हैं। I hope कि आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।